Gmail Ka Message Delete Ho Gaya Wapas Kaise Laye. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी Gmail पर कुछ काम करते हो, यानी कोई फाइल भेजते हो या आपने कोई मेल पढ़ते पढ़ते डिलीट कर दिया या गलती से डिलीट हो गया, तो उसको वापस कैसे लाएं, आइए जानते हैं। तो कंप्यूटर लैपटॉप में भी सेम तरीका है और मोबाइल में भी सेम तरीका है। आपको सबसे पहले अपना Gmail open कर लेना है। तो यहाँ पे हम अपना Gmail open कर लेते हैं। यहाँ पे हम प्राइमरी में जाते हैं और हमारे पास एक मेल आया हुआ है ग्रो ऐप की तरफ से। हम इसको डिलीट करेंगे और फिर वापस लेके आएंगे। तो यहाँ पे हम इस पर लॉन्ग प्रेस करते हैं और डिलीट कर देते हैं। तो ये डिलीट हो चुका है। अब यहाँ पे कई बार क्या होता है, यहाँ पे कुछ टाइम के लिए तो हम इसे अंडू कर सकते हैं, यानी वापसी ला सकते हैं, पर कुछ समय बाद ये हट जाता है ऑप्शन और हमें एक दिन बाद या दो दिन बाद याद आता है कि वो मेल ज़रूरी था। तो इसके लिए अलग तरीका है, आपको अपने Gmail में आना है। Gmail में आने के बाद आप अपना जो Gmail है उसे सिलेक्ट कर लीजिए, सही वाला, कि आपका कौन सा Gmail है। तो हमने यहाँ पे सारे Gmail देख लिए हैं। हमारा जो Gmail है जिसमें से हमने डिलीट करा है वही हमने एक्सेप्ट करा है, यानी सिलेक्ट करा है। ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे तीन लाइन मिल जाएगी, आपको इस पर टच करना है। ये चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी, वरना आपको ये चीज़ गोल आइकन में भी मिल सकती है। तो आपको जहाँ पर मिलती है ध्यान से देख लीजिएगा। तीन लाइन पे टच करें, नीचे की तरफ आइए। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना है जिसका नाम होगा बी आई एन बीन, ये आपको मिलेगा ट्रैश। तो देख लीजिए, ट्रैश ऑप्शन देखिए या बीन ऑप्शन देखिए और इस पर टच कर लीजिए और आपके जो भी Gmail डिलीट हुए होंगे वो यहाँ पे शो करा देगा। पर यहाँ पे एक कंडीशन है, यहाँ पे कह रहा है item that have been in the bin for more than thirty days. तो यहाँ पे सिर्फ ये तीस दिन तक यहाँ पे रहेगा और तीस दिन के बाद ये अपने आप ही यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा। तो तीस दिन के अंदर आप वापस ला सकते हैं, अगर तीस दिन से ज़्यादा हो गए हैं तो मुश्किल हो सकती है, वापस नहीं आएगा। अगर आप कंप्यूटर में कर रहे हैं तो भी आपको साइड में मिल जाएगा B I N option, bin पे टच करें और आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। अब वापसी ले जाने के लिए आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पे आपको तीन डॉट पे टच करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा मूव टू, इस पे टच करें और प्राइमरी पे टच कर दीजिए और आपका जो Gmail है ये वापसी वहीं पहुंच जाएगा जहाँ से आपके आया था, या प्राइमरी में आप चेक कर लीजिए। तो प्राइमरी में जाइए और वाला मेल चेक कर लीजिए, आप देख सकते हैं हमारा ग्रो वाला जो Gmail है वो वापसी आ चुका है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही।